इस दुनिया में अच्छे लोग ज्यादा परिशान है या बुरे लोग ज्यादा परिशान है? अच्छे लोग हमेशा ज्यादा परिशान होते हैं, हाँ? जो लोग समझते हैं कि वो अच्छे हैं, वो ही सिर्फ दुखी हैं. है कि नहीं? कृपय ऐसे ध्यान से देखिए अब सबसे पहले आप अच्छे कैसे बने ये ठीक नहीं है, वो ठीक नहीं है, ये ठीक नहीं है, ये ठीक नहीं है, ये ठीक नहीं है इन सब के तुलना में मैं अच्छा इंसान हूँ मैं एक अच्छा इंसान हूँ ये विचार आपके भीतर आया कहां से मुझे बताईए आपने खुद के तुलना बहुत सारे लोगों से की और आपने उन्हें बुरा मान लिया और आप अच्छा अनुभव कर रहे हैं जो अपने दिमाग में खुद को अच्छा समझता है उसके लिए दुनिया में कोई भी ठीक नहीं होता आप अपने आपको जितना ज्यादा अच्छा समझते हैं उतना ही दूसरे लोग आपको सही नहीं लगते ऐसा है क्या? ऐसा नहीं है क्या? जो लोग समझते हैं कि वो बहुत अच्छे हैं उनके आज़ पास भी कोई नहीं जाना चाता चूंकि वो इतने अच्छे होते हैं कि जीवन घटिती नहीं होता आपके अच्छाई सिर्फ किसी दूसरी चीज की तुलना में होती है है कि नहीं? आप खुद को इस तरह से स्थापित कर रहे हैं कि ये सारे लोग मन्हूस हैं और फिर मैं एक अच्छा इंसान हूँ ऐसा है कि नहीं? अच्छे लोगों का कुछ नहीं हो सकता नहीं इस दुनिया में और नहीं दूसरी दुनिया में मैं आपको एक चुटकुला सुनाओ क्या आपकी पाचन करिया अच्छी है? शंकरन पिल्लाई अपने पिछले जनम में एक अच्छे इंसान थे कुछ समय बीमार रहने के बाद उनकी मृत्य हो गई अच्छा इंसान होने के कारण स्वाभाविक रूप से वो स्वर्ग गय वो स्वर्ग में उत्रे वहाँ स्वर्ग दूतों की स्वागत समिती ने उनका भई खाता खोला एक के बाद हर एक पन्ने पर अच्छे काम, मच्छे काम, मच्छे काम शुरुवात से आखरी तक सिर्फ अच्छे काम अब स्वर्ग दूत उल्जन में पढ़ गए वो शंकरन पिल्लई के पास आए और बोले मिस्टर पिल्लई एक छोटी सी समस्या है पिल्ले ने पूछा क्या समस्या है स्वर्ग दूतों ने कहा यहाँ स्वर्ग में हमारे पास बहुत तरीके के आवास है विभिन स्तरों के आवास एक बुरा काम मतलब सबसे उचा स्वर्ग समुद्र के सामने वाला दो बुरे काम अगले स्तर का आवास तीन बुरे काम अगले स्तर का आवास इस तरह लेकिन कोई बुरा काम नहीं इसके लिए हमारे पास कोई जगा नहीं है हमें सच में पता नहीं कि हम क्या करें आप पहले ऐसे इंसान हैं जो यहां आए हैं। शंकरन पिल्लाई ने सोचा क्या बखवास है। दुनिया में कोई मेरे पास नहीं आना चाहता था क्योंकि मैं इतना अच्छा इंसान था। मैंने पूरा जीवन स्वर्ग जाने के आशा में बिताया और यहां भी समस्या। तब स्वर्ग दूत आपस में बात करके एक निश्कर्ष पर पहुँचें। उन्होंने कहा आप चिंता ना करें। हमने समाधान निकाल लिया है। आपका शरीर अभी भी वहाँ पर सुरक्षित है। हम आपको जीवित रहने के तीन गंटे और देंगे। बस एक बुरा काम कर दीजे। हम आपको सबसे हुचे स्वर्ग में रखेंगे। कुछ नहीं बिगड़ा है। शंकरन पिल्लाई यहाँ पर जीवित हो गया। फिर वो वहाँ पर बैठकर यह सोचते रहे कि बुरा काम कैसे किया जाए। और देड़ गंटा बीद गया। देखिए, वो आपके जैसे नहीं है, उन्हें अभ्यास नहीं है। डेड़ गंटे के बाद उन्हें याद आया कि पडोस में एक महिला है जो काफी बुरी है और जो उन्हें निगाओं से ही आमंतरन के इशारित देती रही है। अच्छा इंसान होने के कारण उन्होंने उसे कभी वैसी नजरों से नहीं देखा। अब उन्होंने सोचा अच्छा अडल्ट्री या व्याविचार एक गलत काम है। आखिरकार जो भी वो करने जा रहे हैं वो बस इसलिए कि उन्हें स्वार्ग जाना है। इसलिए वो औरत से मिलने निकल पड़े। उसका दर्वाजा खट-खटाया। उसने दर्वाजा खोला, जब उसने दर्वाजा खोला तो शंकरन पिल्लाई बोले, मुझे तुम चाहिए। क्यों मिस्टर पिल्लाई, अभी कल शाम में मुझे पता चला, आप मृत्यू शेया पर थे, ये क्या है। उन्होंने का, इस से फर्क नहीं पड़ता, मुझे तुम चाहिए। वो अंदर चले गए। आप जानते हैं, प्रकृती हावी हो गई, उनके बीच स्वाभाविक चीज़ें हुई, वो उसके घर में नहीं मरना चाहते थे। समय बीता जा रहा था, उन्होंने का, मुझे जाना होगा, और वो दर्वाजे के पास आ गए। वो उन्हें दर्वाजे तक छोड़ने आई, और बोली, मिस्टर पिल्लई, आपको पता है कि आज आपने मेरे लिए कितना अच्छा काम किया है। एक और अच्छा काम, क्या कि तुल्ना में हैं। और मैं बहुत खुश हूँ कि किसी के पास खाना नहीं है, लेकिन मेरे पास कम से कम कुछ खाने को तो है, यह खुशी है या बीमारी है। मानपता इस बीमारी से पीडित है, जिसे बहुत सारे लोग खुशी मान रहे हैं। ऐसा है कि नहीं। मान रहे हैं। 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 मान रहे हैं।